आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। पहले एक अपील। देश भर में 18 वर्ष से अधिक आयु के सभी लोगों के लिए सरकारी केंद्रों पर निःशुल्क टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। आपसे अपील है कि कोविड रोधी टीका जरूर लगवाएँ और कोरोना महामारी के प्रति कोई भी लापरवाही न बरतें। जब तक आवश्यक न हो घर से बाहर न निकलें और इन आसान उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोएँ और साफ सफाई रखें। कोविड से संबंधित जानकारी देने और उसके मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। इसका नंबर है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच। अब समाचार सुनिए। पहले मुख्य समाचार। केंद्रीय मंत्रिपरिषद में कल हुए विस्तार के बाद नवनियुक्त कई मंत्रियों ने आज अपने मंत्रालय का पदभार संभाला। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा, मास्क लगाने और दूरी बनाए रखने की सावधानी का पालन करने से कोरोना संक्रमण को नियंत्रित किया जा सकता है। प्रदेश के नवनियुक्त राज्यपाल मंगूभाई छगनभाई पटेल ने आज राजभवन में मध्यप्रदेश के तीसवें राज्यपाल के रूप में कार्यभार ग्रहण किया। और आगामी 24 घंटों के दौरान प्रदेश के शहडोल, होशंगाबाद, जबलपुर और भोपाल संभागों में कहीं कहीं भारी बारिश होने की संभावना। और अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय मंत्रिपरिषद में कल हुए विस्तार के बाद नवनियुक्त कई मंत्रियों ने आज अपने मंत्रालय का पदभार संभाल लिया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कल एक समारोह में कैबिनेट स्तर के पंद्रह और अट्ठाईस राज्य मंत्रियों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई थी। आज अनुराग ठाकुर ने सूचना और प्रसारण मंत्री का कार्यभार संभाला। इस अवसर पर श्री ठाकुर ने कहा कि सूचना और प्रसारण मंत्री के रूप में अपनी जिम्मेदारियों को बेहतर ढंग से निभाने के साथ ही वे देशवासियों की अपेक्षाओं पर खरा उतरना चाहेंगे। सूचना और प्रसारण राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन ने भी पदभार ग्रहण कर लिया है। वहीं मनसुख मांडविया ने भी आज स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय का कार्यभार संभाल लिया। नवगठित केंद्रीय मंत्रिमंडल में श्री मांडविया को रसायन और उर्वरक मंत्रालय का भी अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। इसी तरह अश्विनी वैष्णव ने भी आज रेलवे, संचार, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी का पदभार संभाल लिया। इनके अलावा आज ही कई अन्य मंत्रियों ने भी अपने विभागीय कार्यभार ग्रहण किए हैं। मंत्रिपरिषद में कल हुए विस्तार में मध्यप्रदेश से ज्योतिरादित्य सिंधिया को नागरिक उड्डयन मंत्री और डॉक्टर वीरेंद्र कुमार को सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री बनाया गया है। वहीं प्रहलाद सिंह पटेल को जल शक्ति और खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय का और फग्गन सिंह कुलस्ते को स्टील और ग्रामीण विकास राज्य मंत्री का दायित्व सौंपा गया है।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि मास्क लगाने और दूरी बनाए रखने की सावधानी का पालन करने से कोरोना संक्रमण को नियंत्रित किया जा सकता है। हम लॉकडाउन के कष्ट को बहुत जल्दी भूल जाते हैं, जबकि लॉकडाउन ने कई लोगों के रोजगार और व्यापार को प्रभावित किया है। दुनिया के अनुभव बताते हैं कि मास्क लगाने से कोरोना का खतरा पंचानवे प्रतिशत तक कम हो जाता है। इससे हम रोजगार और व्यापार की आर्थिक गतिविधियों को जारी रख सकते हैं। अब हमारे पास कोविड अनुकूल व्यवहार का पालन करने में उदाहरण प्रस्तुत करने का मौका है। श्री चौहान मंदसौर में नवनिर्मित आरटीपीसीआर लैब का अपने निवास से वर्चुअल लोकार्पण कर रहे थे। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि मंदसौर पहला जिला है जहां मेडिकल कॉलेज के अलावा आरटीपीसीआर लैब स्थापित किए गए हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि आरटीपीसीआर लैब की स्थापना से टेस्ट की संख्या बढ़ाने में मदद मिलेगी। लैब स्थापना और अस्पतालों में सुविधाओं का विस्तार कोरोना की तीसरी लहर का सामना करने के लिए किया जा रहा है। हमारा कोरोना अनुकूल व्यवहार ऐसा हो कि तीसरी लहर प्रदेश को प्रभावित भी न कर सके। श्री चौहान ने कहा कि मंदसौर में एक जिला एक उत्पाद के अंतर्गत लहसुन की प्रोसेसिंग, गुणवत्ता सुधार और राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बेहतर मार्केटिंग के लिए हर संभव गतिविधियां संचालित की जाएंगी। कोविड टीकाकरण महाअभियान में 9 जुलाई शुक्रवार को टीकाकरण अवकाश रहेगा। हालांकि इस दिन नियमित टीकाकरण के सत्र आयोजित होंगे। अब कोविड टीकाकरण महाअभियान 10 जुलाई को प्रदेश के 27 जिलों में संचालित होगा और शेष 24 जिलों में कोविड टीकाकरण के कोल्ड चेन उपकरणों के रखरखाव का कार्य किया जाएगा। संचालक टीकाकरण डॉक्टर संतोष शुक्ला ने बताया कि 10 जुलाई को प्रदेश के जिन 27 जिलों में कोविड टीकाकरण किया जाएगा, इनमें बैतूल, भोपाल, बड़वानी, धार, झाबुआ, खरगोन, भिंड, गुना, मुरैना, बालाघाट, कटनी, मंडला, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, छतरपुर, दमोह, पन्ना, टीकमगढ़, आगरमालवा, मंदसौर, शाजापुर, अनूपपुर, सतना, सीधी और सिंगरौली के साथ साथ उमरिया जिला शामिल है। समाचारों में अब वक्त है एक छोटे से अंतराल का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। प्रदेश के नवनियुक्त राज्यपाल मंगूभाई छगनभाई पटेल ने आज राजभवन में मध्यप्रदेश के तीसवें राज्यपाल के रूप में कार्यभार ग्रहण किया। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति मोहम्मद रफीक ने उन्हें पद की शपथ दिलाई। शपथ ग्रहण समारोह में मध्यप्रदेश की निवर्तमान राज्यपाल एवं वर्तमान में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और पूर्व मुख्यमंत्री एवं नेता प्रतिपक्ष कमलनाथ सहित मंत्रिमंडल के कई सदस्य उपस्थित थे। राज्यपाल मंगूभाई छगनभाई पटेल का जन्म 1 जून 1944 को गुजरात के नवसारी में हुआ था। वे गुजरात के नवसारी से पांच बार और गणदेवी से एक बार विधायक रहे हैं। उन्होंने 27 वर्ष तक विधायक के रूप में कार्य किया। वे वर्ष उन्नीस से 2002 तक गुजरात सरकार में आदिम जाति कल्याण मंत्री तथा वर्ष 2002 से 2012 तक आदिवासी कल्याण, वन और पर्यावरण मंत्री रहे हैं।
अनूपपुर का मुखौटा, पातालकोट की मूसली और डिंडोरी का आदिवासी वाद्ययंत्र चिकाड़ा सहित प्रदेश के दस आदिवासी उत्पाद की जीआई टैगिंग कराई जाएगी। इसको लेकर जनजातीय कार्य विभाग ने तैयारी शुरू कर दी है। मध्यप्रदेश के दस आदिवासी उत्पादों की जीआई टैगिंग के बाद इन उत्पादों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक नई पहचान मिल सकेगी और ये प्रोडक्ट ग्लोबल स्तर पर ऑनलाइन उपलब्ध हो सकेंगे। इस टैग से अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में इन सामानों की कीमत और इनका महत्व बढ़ जाएगा और देश विदेश में मध्यप्रदेश के इन टैग वाले उत्पादों की बिक्री होगी। जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग यानी जीआई का काम उस खास भौगोलिक परिस्थिति में मिलने वाली चीजों का दूसरे स्थानों पर गैर कानूनी इस्तेमाल को कानूनी तौर पर रोकना हुआ करता है। इस बाबत आदिम जाति विभाग की प्रमुख सचिव डॉक्टर पल्लवी जैन गोविल का कहना है कि प्रदेश के दस आदिवासी उत्पादों की जीआई टैगिंग कराई जा रही है। टैगिंग होने से जहाँ इन उत्पादों से जुड़े आदिवासियों को रोजगार मिल सकेगा, वहीं उन्हें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी पहचान मिलेगी। पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के सभी संभागों में कहीं कहीं बारिश दर्ज की गई है। सबसे अधिक तीन सेंटीमीटर बारिश बिरसा, लौजी और तिरोड़ी में हुई। डिंडोरी से हमारे संवाददाता ने बताया है कि आज लगभग 10 दिनों के बाद शहर में झमाझम बारिश ने लोगों को गर्मी और उमस से राहत दिलाई। वहीं आज हुई बारिश के बाद किसानों ने भी राहत की सांस ली है। आगामी 24 घंटों के दौरान प्रदेश के शहडोल, होशंगाबाद, जबलपुर और भोपाल संभागों में कहीं कहीं भारी बारिश होने की संभावना है, जबकि सागर, रीवा, ग्वालियर, उज्जैन और इंदौर के साथ साथ चंबल संभागों में बारिश हो सकती है। राजधानी भोपाल में गरज चमक के साथ बारिश होने की संभावना है। सामाजिक न्याय और निःशक्त जन कल्याण मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने कहा है कि मध्यप्रदेश दिव्यांगजनों को पहचान पत्र देने में देश में पहले स्थान पर है। केंद्र शासन द्वारा निर्धारित छह लाख सात हजार तीन सौ तेरह के लक्ष्य के विरुद्ध प्रदेश में अब तक पांच लाख संतानवे हजार से अधिक दिव्यांगजनों को पहचान पत्र जारी किए जा चुके हैं। और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षिप्त में। बैतूल जिले में वैक्सीन सेंटरों पर उमड़ रही भीड़ को रोकने के उद्देश्य से स्वास्थ्य विभाग द्वारा अब वैक्सीन की उपलब्धता के अनुसार कम सेंटर बनाकर उनमें भरपूर वैक्सीन उपलब्ध करवाई जाएगी। सतना जिले के चित्रकूट में हथहारणी अमावस्या में अत्यधिक भीड़ एकत्रित होने की संभावना के कारण कोविड के सुपर स्प्रेड की आशंका को देखते हुए आज दोपहर तीन बजे से दस जुलाई सुबह छह बजे तक कोरोना कर्फ्यू लगाया गया है। गुना जिले में ग्रीष्मकालीन मूंग की खरीद के लिए अंतिम तिथि इकतीस जुलाई से बढ़ाकर पंद्रह सितंबर की गई है। सागर जिले के सुर्खी को उप तहसील घोषित किया गया है। वर्तमान में कुल 22 ग्राम इसके कार्य क्षेत्र में होंगे और खंडवा जिले में पचहत्तर प्रतिशत वैक्सीनेशन का कार्य पूरा हो चुका है। और अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्रीय मंत्रिपरिषद में कल हुए विस्तार के बाद नवनियुक्त कई मंत्रियों ने आज अपने मंत्रालय का कार्यभार संभाला। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा, मास्क लगाने और दूरी बनाए रखने की सावधानी का पालन करने से कोरोना संक्रमण को नियंत्रित किया जा सकता है। प्रदेश के नवनियुक्त राज्यपाल मंगूभाई छगनभाई पटेल ने आज राजभवन में मध्यप्रदेश के तीसवें राज्यपाल के रूप में कार्यभार ग्रहण किया। और आगामी 24 घंटों के दौरान प्रदेश के शहडोल, होशंगाबाद, जबलपुर और भोपाल संभागों में कहीं कहीं भारी बारिश की संभावना। इस बुलेटिन में इतना ही। अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।